हेलो फ्रेंड्स, आज के टाइम में जैसे जैसे टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट हो रहा है और ड्रोन्स आते जा रहे हैं तो उसके लिए हमारे पास में वेरियस इक्विपमेंट्स होने चाहिए। तो आज के वीडियो में हम स्टडी करेंगे कि Drone Monitoring equipments क्या होते हैं। तो देखिए, Drone Monitoring equipments क्या होते हैं कि जो मॉनिटर कर सके, जो आइडेंटिफाई कर सके। तो ये दो टाइप के होते हैं, एक एक्टिव होते हैं जो सिंपली लिसन करते हैं, सिंपली देखते हैं, लुक करते हैं कि हाँ कोई ड्रोन है, और जो एक्टिव होते हैं वो सिग्नल्स भी कुछ भेजते हैं और वो जो सिग्नल्स वापस आते हैं उनको एनालाइज भी करते हैं, जिसमें इंक्लूड होते हैं वेरियस फंक्शंस जैसे डिडक्शन होता है, क्लासिफिकेशन और आइडेंटिफिकेशन। तो देखिए, सबसे पहले जब हम डिडक्शन की बात करते हैं तो डिडक्शन में क्या है कि मे बी हो सकता है कि आपका जो सिस्टम है वो एक बर्ड को भी आइडेंटिफाई कर रहा हो और जो है आ, उनको भी एज ए ड्रोन। तो डिडक्शन मीन्स है कि वो एग्जैक्टली उसको नेक्स्ट स्टेप पे भी जाए। डिडक्शन तो ड्रोन्स के साथ साथ बर्ड्स वगैरह को भी एज ए फॉरेन ऑब्जेक्ट वो डिडक्ट कर सकता है। फिर क्लासिफिकेशन या आइडेंटिफिकेशन मस्ट है, आ, वो दूसरे ऑब्जेक्ट से, जैसे आपके कुछ ऑटोमोबाइल्स है या प्लेन्स हैं, उन ऑब्जेक्ट्स को आ, मतलब डिफ्रेंशिएट करे ड्रोन से। उसके बाद है लोकेटिंग एंड ट्रैकिंग। बाद में ये स्टेप आइडेंटिफाई होने के बाद में आ, उसकी लोकेशन ट्रेस करना और उसकी ट्रैकिंग करना भी कोई Drone Monitoring equipment कर सकता है कि वो किस टाइम का है। नेक्स्ट स्टेप आता है अलर्टिंग। अगर मान लीजिए वो फाइंड आउट होता है कि ये क्रिटिकल टाइप का है तो उसको अलर्ट भी वो दूसरे सिस्टम्स को अलर्ट कर सकता है कि इस एरिया में ड्रोन अवेलेबल है या इस एरिया में कोई फॉरेन ऑब्जेक्ट अवेलेबल है। तो देखिए, ये जो Drone Monitoring equipment है, सबसे पहले आता है रेडियो फ्रिक्वेंसी एनालाइजर। आज हम स्टडी कर रहे हैं कि जो Drone Monitoring equipments हैं वो बेसिकली फोर टाइप्स के होते हैं और फोर टाइप्स में सबसे पहले रेडियो फ्रिक्वेंसी एनालाइजर होता है। जब आपका ड्रोन है वो फ्लाई कर रहा है तो वो किसी कंट्रोलर से कम्युनिकेट कर रहा होगा जो इसको कम कंट्रोल कर रहा है। तो ये जो रेडियो फ्रिक्वेंसी एनालाइजर है वो रेडियो, और ये जो कम्युनिकेशन के लिए रेडियो वेव्स यूज़ होंगी, तो वो इस एरिया में, जिस एरिया में मॉनिटरिंग करेगा उस एरिया में रेडियो फ्रिक्वेंसी को एनालाइज करेगा। अगर उसको रेडियो फ्रिक्वेंसी डिटेक्ट होती है तो वो ये सेंस करेगा कि हाँ इस एरिया में इनके बीच का जो कम्युनिकेशन है उसको आइडेंटिफाई करेगा। तो कुछ तो सिंपली जो है मेक और इवन जो आर एफ एनालाइजर है, वो ड्रोन का मेक क्या है, मॉडल क्या है या उसका मैक एड्रेस क्या है, ये तक आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब इसके प्रोज क्या है कि ये लो कॉस्ट होता है, R F analyser low cost होता है, ये मल्टीपल ड्रोन्स और कंट्रोलर्स को पैसिवली डिटेक्ट कर सकता है, इसलिए कोई लाइसेंस नहीं चाहिए। आ, अब देखिए इसकी जो कॉन्स है या इसकी डिसएडवांटेजेस है वो क्या है, doesn't always locate and track drones, ये हमेशा लोकेट नहीं कर पाता है और ट्रैक नहीं कर पाता है। जो ऑटोनोमस ड्रोन है, तो देखिए ऑटोनोमस ड्रोन क्या है, किसी दूसरे सिस्टम से कम्युनिकेशन नहीं हो रहा है ऑटोनोमस ड्रोन का, वो सेल्फ सफिशिएंट है, वो किसी से कम्युनिकेट नहीं कर रहा है। तो जो ऑटोनोमस ड्रोन है वो आर एफ फ्रिक्वेंसी एनालाइजर से डिटेक्ट नहीं हो पाएँगे। और दूसरी बात है कि ये क्राउडेड एरिया में बहुत कम इफेक्टिव होता है और टिपिकली शॉर्ट रेंज। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं अकोस्टिक सेंसर्स और माइक्रोफोन। तो जो अकोस्टिक सेंसर या माइक्रोफोन वाला है, एरे है, ये साउंड मेड बाय ड्रोन उसको डिटेक्ट करता है और उसकी डायरेक्शन कैलकुलेट करता है, क्योंकि आपको पता है कि साउंड अगर पास में आ रही है तो उसकी फ्रिक्वेंसी पे क्या इफेक्ट पड़ता है और अगर वो दूर जा रही है तो क्या इफेक्ट पड़ता है। तो उसी वो साउंड वेव्स को डिटेक्ट करता है। साउंड वेव्स से डिटेक्ट करने के बाद में फिर ये फाइंड आउट करता है कि ड्रोन की डायरेक्शन क्या है। अब देखिए इसके बेनिफिट्स क्या है, ये ऑल ड्रोन्स को डिटेक्ट कर लेता है नियर फील्ड में, जो इवन ऑटोनॉमसली वर्क कर रहे हैं, क्योंकि वो कोई आरएफ रेडियो फ्रिक्वेंसी इमिशन नहीं कर रहे हैं, तो भी उनको ये डिटेक्ट कर लेता है। और मतलब ये क्या है, ग्राउंड क्लटर में भी जो ड्रोन्स है, अदर टेक्नोलॉजीज कैन मतलब उसको भी डिटेक्ट कर लेता है। Gap filler in areas outside line of sight of other sensors, ये दूसरे जो सेंसर्स हैं उन वो डिटेक्ट नहीं कर पाते हैं तो ये डिटेक्ट कर लेता है। बट ये भी बहुत शॉर्ट रेंज है, मैक्सिमम 300 से 500 मीटर की रेंज में ये वर्क करता है और नॉइजी एनवायरनमेंट में ये इफ़ेक्टिवली काम नहीं करता है क्योंकि ये साउंड वेव्स को डिटेक्ट करता है। नेक्स्ट है ऑप्टिकल सेंसर्स और कैमरा। इसमें मेनली क्या होता है, इसमें इसेंशियली वीडियो कैमरास वगैरह लगे रहते हैं या इंफ्रारेड या थर्मल इमेजिंग टाइप के इसमें ऑप्टिकल सेंसर्स हो सकते हैं। ये विजुअल्स ऑन द ड्रोन और इसके पेलोड्स के बारे में पूरी विजुअल और उसकी इमेजेस फोरेंसिक एविडेंस प्रोवाइड करता है। इसकी जो कॉन्स है वो क्या है, हाई फॉल्स अलार्म रेट इसमें होता है। इसकी डार्क में या फॉग में प्योर परफॉर्मेंस रहती है, इसकी परफॉर्मेंस बहुत पुअर होती है जब डार्क है या जो है फॉग का एरिया है, फॉग है। तो नेक्स्ट बात आती है रेडार्स की। तो जो रेडार्स है सिग्नल सेंड आउट करते हैं और रिफ्लेक्शन उसका रिसीव करते हैं, डायरेक्शन और डिस्टेंस मेजर करते हैं। इससे हमें पता चलता है कि एरिया में जो है कोई ड्रोन तो नहीं है। तो इसके बेनिफिट्स क्या है रेडार्स वाले सिस्टम के? लॉन्ग रेंज होते हैं, कांस्टेंट ट्रैकिंग इसमें होती रहती है, हाईली एक्यूरेट लोकलाइजेशन होता है ड्रोन्स वगैरह का। ये एक साथ hundred more than hundred targets को हैंडल कर सकता है। <clears throat> ये सभी ड्रोन्स को, ऑटोनोमस ड्रोन्स को भी डिटेक्ट कर सकता है। और इसकी एडवांटेजेस हैं, ड्रोन के साइज़ पे डिटेक्शन रेंज डिपेंड करती है। ये बर्ड्स और फ्रॉम ड्रोन्स को डिस्टिंग्विश नहीं करता है, ये इसकी जो है डिसएडवांटेज है। और ड्रोन के साइज़ पे इसकी डिटेक्शन रेंज डिपेंड करती है। तो ये types of drone monitoring equipment से अब मेरे जो नेक्स्ट वीडियो आने जा रहा है उसमें हम स्टडी करेंगे कि ड्रोन काउंटर मेजरिंग इक्विपमेंट्स क्या है, मींस ड्रोन्स को डिस्ट्रॉय करने के लिए हम क्या-क्या सिस्टम्स यूज़ कर सकते हैं। Thanks friend, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।